पप्पू को एक लड़की बहुत सुंदर लगती थी। बेचारा कई बार उसे प्रपोज कर चुका था, लेकिन वो हर बार मना कर देती। इस बार पप्पू ने ब्रह्मास्त्र चलाने का सोचा। पप्पू लड़की से जाकर बोला, मेरे दादाजी अरबपति हैं और नब्बे साल के हैं, वो जल्द ही मरने वाले हैं। मैं इकलौता वारिस हूँ, जल्द ही सारी दौलत मेरी हो जाएगी। लड़की ने फिर भी मना कर दिया। एक हफ्ते बाद वो लड़की पप्पू की दादी बन गई। सबक, लड़कियों को कभी भी कोई आइडिया मत दो। महेंद्र सिंह धोनी और साक्षी की शादी की सालगिरह के अवसर पर साक्षी ने धोनी से कहा, जानू एक रोमांटिक गाना सुनाओ ना। धोनी, लेकिन मुझे गाना गाना नहीं आता। क्या जानू तुम मेरे लिए एक छोटा सा काम भी नहीं कर सकते? धोनी, ठीक है सुनाता हूँ। बड़े अच्छे लगते हैं। साक्षी, आगे। ये धरती और ये नदिया और ये रहना। अब बस करो, आज के दिन भी तुम और तुम्हारा रहना। एक पति का अपनी पत्नी से झगड़ा हुआ और दुखी होकर घर से बाहर निकला और पीछे पीछे उसका बेटा भी उसके साथ आ गया। वे दोनों घूमते घूमते एक गार्डन में पहुंच गए। दोनों एक बेंच पर बैठ गए। सामने एक गधा घास चर रहा था। बच्चे ने अपने पापा से पूछा, पापा ये कौन सा जानवर है? पापा ने जवाब दिया, बेटा ये गधा है। उसी के साथ में एक गधी भी चर रही थी। बच्चे ने पूछा, पापा ये कौन है? बाप ने जवाब दिया, बेटा ये इस गधे की बीवी है। बच्चे ने पूछा, तो क्या पापा गधे भी शादी करते हैं? बाप ने दुखी होकर कहा, हाँ बेटा, सिर्फ गधे ही शादी करते हैं। पति, जब मैं सूट पहनकर सब्जी लेने जाता हूँ तो दुकानदार मुझे सब्जी महंगी देता है और जब मैं मैला कुर्ता पजामा पहनकर जाता हूँ तो सब्जी सस्ती मिलती है। पत्नी, तब तो तुम हाथ में एक कटोरा भी लेकर जाया करो, सब्जी मुफ्त में मिल जाया करेगी। पुरुषों के सुखी जीवन के लिए पांच सूत्र। पहला, आपके पास ऐसी स्त्री हो जो घर का काम करे, खाना बनाए और कपड़े धोए। दूसरा, आपके पास ऐसी स्त्री हो जो आपको हंसाए और खुश रखे। तीसरा, आपके पास ऐसी स्त्री हो जिस पर आप विश्वास कर सकें और जो आपसे झूठ ना बोले।
चौथा, आपके पास ऐसी स्त्री हो जो आपको प्यार करे और आपके साथ रहकर आनंद का अनुभव करे। पांचवा, आखिरी और सबसे ज़रूरी बात, बस चारों स्त्रियां एक दूसरे को बिल्कुल भी जानती ना हो।
<laughs> No, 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 no.